हिंदू राष्ट्र की थ्योरी संविधान के विरुद्ध है, गुनाह कर रहे हैं लोग जो हिंदू राष्ट्र की बात कर रहे हैं।
जी जी
बात नौकरी की होनी चाहिए, बात रोटी की होनी चाहिए।
जी जी। अमीश देखिए, हिंदू राष्ट्र के फेवर में या हिंदू राष्ट्र के खिलाफ बहुत लोग अपनी अपनी परिभाषाओं के हिसाब से लड़ रहे हैं। मैं जो बोलने जा रही हूँ वो राष्ट्र जागरण अभियान की ऑफिशियल स्टेटमेंट है, जो मैं, जिसकी मैं राष्ट्रीय संयोजिका हूँ और अपने गुरुदेव माननीय के एन गोविंदाचार्य जी के मार्गदर्शन में हम पूरे देश में अभियान चला रहे हैं। मैंने एक दिन पूछा, मैंने कहा गोविंद जी, हिंदू होने का मतलब क्या है? अगर एक 10 साल के बच्चे को भी समझाना हो कि what does it mean to be a Hindu, तो हम सिंपल भाषा में कैसे समझाएं? तो जो उन्होंने मुझे जवाब दिया आपके चैनल के माध्यम से मैं करोड़ों भारतवासियों तक पहुंचाना चाहती हूं उन्हीं के शब्दों में। हिंदुत्व यानी क्या? देश की कलेक्टिव स्मृति का परिपाक, वो क्या है? पांच बातें नमूने के तौर पे बताता हूं। पहली बात, सभी उपासना पद्धतियों में अखंड श्रद्धा, सभी उपासना पद्धतियों से उसी परमात्मा की प्राप्ति होती है, ये विश्वास। दूसरा, एक ही सत्य सभी जड़ चेतन में अनुस्यूत है, same consciousness permeates in all animate and inanimate matter, जो हमें भगवत गीता में श्री कृष्ण भी बता के गए हैं कि चींटी से लेके पहाड़ तक में मैं हूं। तीसरा, मनुष्य प्रकृति का विजेता नहीं, प्रकृति का अंग है, इसलिए हम प्रकृति के संरक्षण और संवर्धन की बात करते हैं। चौथा, मातृत्व के गुण होने के कारण महिला नारी का समाज में विशेष आदर। और आखिरी, last but not the least, पांचवा, खाओ पियो और मर जाओ यही जीवन का अंतिम लक्ष्य नहीं है, इसके ऊपर भी जीवन का एक लक्ष्य है। मुट्ठी बांधे आए थे, हाथ पसारे जाएंगे, यानी कि जो मटीरियलिस्टिक चीजों को ना मानता हो वो हिंदू, जो अपने आप को शरीर ना मानता हो आत्मा मानता हो वो हिंदू। आप अमीश, आप सिर्फ भारत की बात करते हैं, मैं कहती हूं आज पूरा विश्व global warming, climatic change, food shortage, water shortage, अपराध, आतंकवाद से जूझ रहा है। हिंदू राष्ट्र भारत को नहीं पूरे विश्व को होना चाहिए। क्या खराबी है ऐसे हिंदू होने में? हिंदू कोई मजहब या पंथ नहीं है, Hindu is a commonwealth of all modes of worship.
जी okay, Waris Pathan wants to respond to this. Waris Pathan, a quick rebuttal, a quick rebuttal. Waris ji, उन्होंने बताया फिलॉसफी ऑफ हिंदू राष्ट्र की क्या है, जिसमें जिस जिसमें कई सारे प्रावधान आते हैं।
ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूल अल्लाह, ये बोलने वाला मुसलमान है।
जी
सुनिए सुनिए सुनिए, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूल अल्लाह, ये जिसने बोला वो मुसलमान है, जिसका ये मतलब होता है कि अल्लाह एक है और हुजूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके नबी है। हमारा ये ईमान है। इस्लाम वो है जो सिखाता है कि किसी भी जाति धर्म दूसरे की बात को ये नहीं करना। इस्लाम भी वायलेंस के खिलाफ है, इस्लाम भी वायलेंस नहीं सिखाता है। एक पक्का सच्चा मुसलमान वो है जो इस्लाम के टेनेंट्स को माने और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई हदीस पे अमल करे। मैं भी एक मुसलमान की तरह से बताना चाहता हूँ कि मुसलमान क्या है, और हिंदुस्तान के मुसलमानों का हमारा ये मानना है कि देखिए, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सबसे पहले दुनिया में भेजा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सबसे पहले हिंदुस्तान में आए, भारत में आए। इस हिसाब से हमारा ये जो देश है भारत, ये हमारे बाप का देश बोला जाता है, हम सब आदम की औलाद है, ये मेरा मानना है। कोई धर्म अमीश भाई, चाहे हिंदुइज्म हो, क्रिश्चियनिटी हो, मुसलमान धर्म हो, नहीं सिखाता वायलेंस करना, ये करना, वो करना।
तो वायलेंस की बात कोई कर भी नहीं रहा है
मगर यहाँ अगर आप बात करेंगे हिंदू की, आप मुसलमानों को अलग कर देंगे। मैं भी तो अच्छी बात कर रहा हूँ ना, देखिए मैं तो मुसलमान की बात कर रहा हूँ, मैं भी तो मुसलमान हूं, मैं एक पक्का सच्चा हिंदुस्तानी मुसलमान हूं और मुझे फख्र है इस बात का।
जी।
इसीलिए मुझे डर लगता है कि ये लोग जो मेरे देश का बंटवारा करने की कोशिश कर रहे हैं ना, अपनी छोटी सी राजनीति चमकाने के लिए, अमीश भाई, इससे मैं आहत हूं।
ओके, सुबुही खान रिस्पॉन्ड।
मुझे तकलीफ है कि बाबा साहेब अंबेडकर का दिया हुआ संविधान का कत्ल कर रहे हैं ये
सुबुही खान, एक सेकंड, एक सेकंड, सुबुही खान जवाब, सुबुही खान जवाब।
अमीश, अमीश ये वारिस भाई, अरे एक सेकेंड अमीश, या तो इनकी आवाज प्लीज कम करवाइए।
लोग, देश के सेकुलर फैब्रिक को खत्म करने की बात कर रहे हैं। अभी यहां बात हो रही है, यहां बात हो रही है संविधान की, तो आप बात करो रहे हमारे को हमारे हिंदू भाइयों से कोई दुश्मनी नहीं है अमीश भाई, मेरे हिंदू भाई बहनों से मुझे ना कोई तकलीफ है ना दुश्मनी है, सबको मैं
अमीश ये इनकी बौखलाहट बता रही है। अमीश प्लीज इनकी आवाज कम करा दीजिए। I want to respond to this.
ठीक है वारिस, वारिस सुबुही खान बोल अब अपनी बात को।
चाहता हूं। मेरी तकलीफ, मेरी लड़ाई उस मानसिकता से है जो मेरे देश को बांटना चाहती है, या आरएसएस विश्व हिंदू परिषद वालों से।
वारिस, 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 आपने अपनी बात को रख लिया। वारिस, वारिस, आपने अपनी बात को रखा, निवेदन है स्वीकार करें। वारिस, ओके, सुबुही खान रिस्पॉन्ड।
जी जी अमीश, ये इनकी बौखलाहट इस चीज की है।
मैं भी तो बोलूंगा ना, क्या बैठ के खाली सुनता रहूंगा क्या अमीश भाई?
अरे इनकी आवाज तो
नहीं, आपने बोला,
मैं भी तो
कम कराइए,
ढाई मिनट बोला आपने, फिर भी आपको लगता है कि बार
बोलूंगा।
रिस्पॉन्स तो ले लीजिए।
बार मैं सुनता रहूंगा, ऐसा कुछ नहीं है। आपने बोली अपनी बात को, Subuhi Khan रिस्पॉन्ड.
जी जी अमीश, ये इनकी बौखलाहट इस चीज की है क्योंकि ये जानते हैं कि जब हिंदू की परिभाषा, हिंदू का मतलब लोगों को बताया जाता है तो हर व्यक्ति हिंदू होना चाहता है।
हाँ
हर मजहब का इंसान सोचता है कि अगर हिंदू होना ये है तो हाँ हम हिंदू हैं, हम प्राउड हैं कि हम हिंद में पैदा हुए हैं। My name is Khan and I am a proud Hindu, ये बोलते हुए मुझे फक्र होता है। इनकी बौखलाहट ये, ये चाहते नहीं है कि मुसलमान बच्चा ये समझे कि हिंदू होने का मतलब क्या होता है। मैं भारत सरकार से अपील करती हूँ अमीश कि हमारे संविधान में धर्म, पंथ और संस्कृति को परिभाषित किया जाए। मेरा नाम सुबुही खान है, मेरा धर्म सनातन है, मेरा मजहब इस्लाम है, मेरी संस्कृति हिंदू है।
देखो, मिटाने की बात, संविधान को मिटाने की बात कर रहे हैं अमीश भाई, बड़ा अफसोस हो रहा है मुझे।
ये परिभाषित होना चाहिए।
और अमीश भाई बैठ के सुन रहे हैं, बड़ा अफसोस amish devgan कि आपके होते हुए यहाँ पे
भारत धर्म निरपेक्ष देश नहीं है, भारत पंथ निरपेक्ष देश है। अपनी परिभाषाएं
Okay, Waris Pathan respond,
संविधान को मिटाने की बात
सुधारिए।
Waris Pathan जवाब।
की जा रही है और आप खामोशी के साथ बैठे।
भारत पंथ निरपेक्ष देश है, भारत धर्म निरपेक्ष नहीं है।
अमीश भाई, मुझे बड़ा अफसोस हो रहा है और बुरा लग रहा है कि आपके सामने एक पैनलिस्ट बैठकर ये बोल रही है कि संविधान को खत्म करना चाहिए,
भारत का एक ही धर्म है, सत्य सनातन धर्म, यानी कि सत्य का साथ देना, कर्तव्य का पालन करना ही भारत का धर्म है।
ओके वारिस जवाब दीजिए।
संविधान से धर्म, जाति, रिलीजन का नाम मिटा देना चाहिए। बड़ा अफसोस है अमीश भाई, मुझे बड़ा अफसोस हो रहा है ये बात सुनकर कि आपके होते हुए आप एक एंकर और की महिला या पैनलिस्ट ये बोल रही है कि संविधान का खत्म करना चाहिए, संविधान से धर्म, जाति, रिलीजन की इक्वालिटी को मिटा देना चाहिए।
अमीश, मैं एज अ लॉयर जवाब देना चाहती हूँ, प्लीज एज अ लॉयर जवाब देना चाहती हूँ।
बड़ा अफसोस है मुझे। मैं चाहता हूं कि ये अपने अल्फाज वापस ले, माफी मांगे ये इस बात के लिए, मेरे देश के संविधान को खत्म करने की जिसने बात की।
अरे भाई साहब, आपकी तरह फर्जी वकालत की डिग्री को आग लगाइए अपनी। अमीश मुझे पांच
वकील तो वारिस
मैं नहीं नहीं
सेकंड दे दीजिए,
पठान भी है,
अमीश भाई नहीं सुन सकता, मैं माफी मांगिए आप।
पांच सेकंड दे दीजिए अमीश, पांच सेकंड।
इनको बोलिए वापस ले अपने अल्फाज,
अमीश पांच सेकंड
वारिस पठान भी
अपने अल्फाज वापस लो,
बिल्कुल वापस नहीं लूंगी।
वकील है।
दोहराऊंगी, पांच सेकंड दे दीजिए
अपने अल्फाज वापस लो।
जी जी, पांच सेकंड दिए, पांच सेकंड दिए, वो कह रहे हैं आप माफी मांगिए,
अमीश, पांच सेकंड, पांच सेकंड,
दोहराओ तो amish
ठीक है
बिल्कुल दोहराऊंगी।
devgan के ऊपर केस होगा और क्या होगा? अगर आप दोहराएंगे तो amish devgan पे केस होगा संवैधानिक बातें बताने के लिए।
संविधान, संविधान भारत के नागरिकों द्वारा दिया गया, भारत कोई ग्रंथ है, कोई रिलीजियस, कोई परमात्मा द्वारा दिया हुआ ग्रंथ नहीं है।
हाँ, क्या नहीं तो amish devgan पे केस होगा और क्या होगा? सुप्रीम कोर्ट ने बोला एंकर का भी उसूल बनता है, एंकर का भी
संविधान में अमेंडमेंट करने की गुंजाइश खुद
जी।
जवाबदारी बनती है कि डिबेट में इस तरह की बात हो तो रोके।
संविधान देता है। अमीश, as an officer of the court मैं इनको ही बताना चाहती हूं, ये सिर्फ नाम के वकील हैं, अपने अंदर अमेंडमेंट की गुंजाइश खुद संविधान देता है।
amish devgan नहीं रोक रहा है तो amish devgan पे भी केस होगा। असंवैधानिक बातें नहीं करने बैठे हम लोग, संविधान के दायरे में रहकर अपनी बात करने बैठे हैं।
स्वयं संविधान कहता है कि अगर मेरे अंदर कोई
आप संविधान का खत्म करने की बात कर रहे हो, आपको शर्म आना चाहिए।
नहीं, संविधान को
बाबा साहेब
परिवर्तन करना पड़े तो करो।
किसी ने खत्म करने की बात नहीं करी है, नहीं, किसी ने संविधान को खत्म करने की बात नहीं कर रही है।
अंबेडकर, बाबा साहेब अंबेडकर के संविधान को खत्म करने की बात की जा रही है अमीश भाई, और आप रोक नहीं रहे हो, आप पे भी केस हो जाएगा।
सब अपने, सब फ्री है अपनी बात को रखने के लिए।
ये संविधान को खत्म करने की बात हुई, इस संविधान को खत्म करने की बात हुई।
आपने वहां पर निजाम मुस्तफ़ा की भी बात करी तब भी आपको आपत्ति होनी चाहिए थी। shadab chauhan ने जब निजाम मुस्तफ़ा की बात करी तब भी आपको आपत्ति होनी चाहिए थी, आपत्ति होनी चाहिए थी आपको।
नहीं,
जब मदनी, जब, जब मदनी साहब ने इस तरह की बात करी, ओम और अल्लाह को, को, को मिलाने की बात करी और उनको बराबर खड़ा करने की बात करी, तब भी आपको आपत्ति होनी चाहिए थी।
मैंने कहा मैं आपत्ति लेता रहता हूं, संविधान को खत्म करने की जो बात करेगा उसके खिलाफ waris pathan बोलेगा। अरे भाई साहब, वो तो उसने, अरे मोहन भगवत ने बोला, मोहन भगवत ने बोला कि हिंदू के पंडितों ने हिंदुओं को डिवाइड कर दिया।
लेकिन, लेकिन महत्वपूर्ण यह है कि आपत्ति जो है वो सिर्फ, आपत्ति जो है वो सिर्फ, सिर्फ एक ही विषय पर है, वो जायज नहीं है।
मैंने बोला क्या?
ओके स्वामी दीपांकर, मैं आपके पास आ रहा हूं।
मैंने बोला क्या?
स्वामी दीपांकर, मैं आपके पास आ रहा हूं।
मैंने बोला क्या? सुनिए, मोहन भगवत।
ओके।